अध्र और सत्कार के योग सभी किसान सातियों गुराम राम किसान सातियों आज दस तारिक है छटे महिने की विजाई कुमार की दाटू है 252 हुई थी कल भी सम्मावना थी तो आज मैं कुमार की विजाई कर रहा हूं मेरे खेत में फंगस की समस्या है जड़ में मैं ट्राइकोड्रमा लिक्विड फोम में ये त्यार कर रखे हैं आज गुवार के बीज को उप्चारिद कर रहा हूं ऐसे उप्चारिद करना इसको उप्चारिद करके इसको सुखा देना है जड़की कोई भी बिमारी अपने खेत में नहीं आएगी हुमार का उठेडा कि इसके साथ म army मूंummंग मिला रख़े हैं हुठेडा रोग नहीं आएगा और त्यासल भी अच्छी बनेगी क्योंकि जड़की फोत जादा हुजाएगी जड़ों की संख्या बढ़ जाएगी जड़ों की संख्या बढ़ जाएगी तो आप अच्छे से ख जमीन में फंगस होने के विजए से ट्राइगोडर्मा का सारा लेना पड़ा नहीं तो मैं वेस्टेडी कंपोजर से ही मतलब बीज को उपचारित करता था अभी ज्यादा नहीं लगाना इसको ऐसे लगाना है कि वही पूरे बीज को आरम से लग जाए पूरा बीज उपचारित हो जाए बीज को उपचारित होने के बाद इसको च्छाओं में सुका देंगे हम और च्छाओं में सुकाने के बाद जो है उसको विजाई के लिए डाल कोई दिक्कत नहीं है और गुमार को ज्यान रखना ये है कि इसका छिलका बहुत ही नर्म होता है ज्यादा अगर आपने लगा दिया तो छिलका उतरना शुरू हो जाएगा ये द्यांगत है जड़कलन के लिए जो अपने पास ये ट्राइकोड्रमा काम करेगा इससे बेहतर को कोई भी साल्ट काम नहीं करेगा तो ज्यान ये रहे मेरा मोबाइल नंबर है जी ट्रीपर नाइन वन शीक्स थरी फोर थरी डबल जिरो किसी भी किसान साथी को अगर कोई भी दिक्कत में सुचोती है जैसी भी तुटी-पुटी गाणकरी रहेगी मेरे नंबर नो सुनिनान में 16-34-300 पर संप्रक कर सकता है अपना चैनल का नाम है जी डवलूडी सी भूमी सुधार इस चैनल जो पर ये वीडियो मिलेगी आप कभी भी खोल के देखो जिस भी किसान साथी का भरम ये रहता है कि वीज को उप्चारित कैसे करें तो ये वीज उप्चारित करने का तरी का दी थोड़ा लेना है जैसे ये लिया ऐसा लगाया और इसको फिर जो है हाथ लगा लेना हाथ निकार देंगे ऐसे कि वीज आपका उप्चारित हो गया इस चैनल को लाइक शेर और सस्क्राइब जूरू करें कॉमेंट में आपको वीडियो कैसी लगी जानकारी में कोई क करने वाद राम राम लोजी राम राम बाउजियो ये लाइव टेली कास्ट लाइव चल रहे हाज है गौहर की बिजाई चारसो चौटीस पावर ट्रक और आठ फुटा रोटा वेटर आपके शाय में आपकी नजरों में ये लोजी पावर ट्रक चारसो चौटीस गौहर की बिजाई रोटा वेटर की खिचाई ये देखो जी